वर्ष 1972 में दो बच्चे अपने खेल में तल्लीन थे, तभी अचानक उनकी संगमरमर की गेंद उनकी पकड़ से फिसल गई और पास के एक अन्य फ्लैट में लुढ़क गई। उत्सुकतावश वे इसे पुनः प्राप्त करने के लिए अपरिचित स्थान में प्रवेश कर गए, केवल सफेद कपड़ों में एक महिला को एक कुर्सी पर झुका हुआ पाया। यह एक चौंका देने वाला दृश्य था, क्योंकि महिला की बहुत पहले ही मृत्यु हो चुकी थी। चार साल बाद एक नया परिवार उसी फ्लैट में रहने आया और उसने इसे सुरक्षित करने के लिए ऋण लिया था। माता पिता दोनों ने कर्ज चुकाने के लिए अथक परिश्रम किया और अपनी बड़ी बेटी एम्पारो को उसके छोटे भाई राफेल और उनके दादा की देखभाल के लिए छोड़ दिया। एक दिन जब एम्पारो राफेल के कपड़े बदल रही थी, उनके दादाजी हवा में गायब हो गए, जिससे वह घबरा गईं और उन्हें खोजती रहीं। एम्पारो अपने दादाजी का पीछा करते हुए शौचालय तक गई, जहां बेवजह सभी खिड़कियां बंद हो गईं। घबराहट में वह अपने माता पिता के लिए चिल्लाई, जो उसकी सहायता के लिए दौड़े और राफेल को बचाया, क्योंकि वह एक खिड़की से खतरनाक तरीके से लड़खड़ा रहा था। एम्पारो के अपने दादा के अजीब तरह से गायब होने और उसकी अशुभ उपस्थिति के दावों के बावजूद उसके माता पिता ने उसकी चिंताओं को खारिज कर दिया और उसे डांटा। इस बीच एम्पारो के दूसरे भाई को उसकी खिड़की के बाहर रेलिंग से जुड़ा एक रहस्यमय पत्र मिला, जिस पर एक लड़की का नाम था। यह मानते हुए कि यह एक दोस्ताना इशारा था, उन्होंने अपना नोट छोड़ते हुए उसी तरह जवाब दिया। फिर भी जब वह प्रत्याशा में इंतजार कर रहा था, एक और पत्र सामने आया, जिससे उसकी जिज्ञासा बढ़ गई। इस बीच राफेल ने खुद को अपने कमरे के पास एक संगमरमर की गेंद की ओर आकर्षित पाया। तभी टीवी से निकलने वाली एक पुराने कार्टून की मोहक ध्वनि ने उसे आकर्षित किया। भ्रमित और असुरक्षित वह टेलीविजन के पास गया, लेकिन उसकी स्क्रीन से उभरी एक भूतिया आकृति ने उसे फंसा लिया और उसे एक अज्ञात क्षेत्र में खींच लिया। इस बीच एम्पारो को सड़कों पर अपने दादा का सामना करना पड़ा, जिन्होंने उस महिला की उपस्थिति के डर से घर लौटने से इनकार कर दिया, जिसने उन सभी को धमकी दी थी। उसे वापस बुलाने की कोशिशों के बावजूद उनके लौटने पर राफेल कहीं नहीं मिला, जिससे परिवार संकट और अनिश्चितता की स्थिति में आ गया। वर्ष 1972 में एक सामान्य सा दिखने वाला दिन एम्पारो और उसके परिवार के लिए एक कष्टदायक परीक्षा में बदल गया। ये काफी मासूमियत से शुरू हुआ जब दो बच्चों ने पड़ोस के फ्लैट में अपनी संगमरमर की गेंद खो दी। तभी उन्हें सफेद कपड़े पहने एक महिला का भयावह दृश्य दिखाई दिया, जो लंबे समय से मृत थी लेकिन भयानक रूप से मौजूद थी। चार साल बाद एक नया परिवार आया, जो अपने घर को सुरक्षित करने के लिए ऋण के बोझ से दबा हुआ था। चूंकि एम्पारो के माता पिता ने कर्ज चुकाने के लिए कड़ी मेहनत की, इसलिए उसने अपने छोटे भाई राफेल और उनके बूढ़े दादा की देखभाल करने वाली की भूमिका निभाई। घटनाओं के एक भयावह मोड़ में राफेल बिना किसी निशान के गायब हो गया।
और एम्पारो को एक उन्मत्त खोज में छोड़ दिया गया। पास के एक फ्लैट से आ रही फोन पर उसकी आवाज का पता चलने से वह एक अवास्तविक दुस्वप्न में डूब गई। उसकी हताश दलीलों के बावजूद उसके परिवार को खाली apartment में राफेल का कोई निशान नहीं मिला, जिससे एम्पारो डर और अनिश्चितता से घिर गई। जैसे ही एम्पारो का परिवार राफेल के लापता होने से जूझ रहा था, अजीब घटनाएं सामने आती रहीं। एम्पारो के बड़े भाई को एक अज्ञात प्रेषक से गुप्त पत्र प्राप्त हुए, जिससे उन्हें जांच करने के लिए प्रेरित किया गया। उनकी जिज्ञासा ने उन्हें मोमबत्ती और दर्पण वाली एक लड़की से मुलाकात करने के लिए प्रेरित किया, जिसके मुड़े हुए पैरों ने एक चुड़ैल के रूप में उसके भयावह स्वभाव का खुलासा किया। जीवित रहने के लिए दिल दहला देने वाले संघर्ष में वह उसके चंगुल से बाल बाल बच गया। भय और एड्रेनालाइन से उसकी इंद्रियां तेज हो गईं। इस बीच एम्पारो की मां को अपने कार्यस्थल पर एक विचित्र मुठभेड़ का अनुभव हुआ, जहां एक लकवाग्रस्त महिला उसे पहचानने लगी और बेवजह सीटी बजाकर उसे परेशान कर दिया। महिला के बोलने में असमर्थ होने के बावजूद उसने एम्पारो की मां को एक संदेश दिया, जिससे उसके पास एक रहस्यमय कार्ड और पूर्वाभास की भावना रह गई। घर वापस आकर एम्पारो की परेशानी तब और बढ़ गई जब उसे खाली फ्लैट में पर्दे के पीछे छिपी एक भयानक उपस्थिति का पता चला। अपने लंबे बालों और द्वेषपूर्ण आभा वाली चुड़ैल की दृष्टि ने एम्पारो को चीखने चिल्लाने के लिए मजबूर कर दिया। उसे शांत करने की बेताब कोशिश में उसके परिवार को अपनी तरफ खींच लिया। इस सब के दौरान राफेल गायब रहा। उसकी अनुपस्थिति ने परिवार के एक बार के सामान्य अस्तित्व पर छाया डाल दी। एम्पारो के उसे ढूंढने के अथक दृढ़ संकल्प ने उसे निराशा के कगार पर पहुंचा दिया, क्योंकि वह अपने जीवन में खेल रही भयावह ताकतों से जूझ रही थी। जैसे जैसे दिन आगे बढ़ते गए, प्रत्येक बीतता हुआ क्षण नए खुलासे और खतरे लेकर आया, जिसने एम्पारो और उसके परिवार के लचीलेपन की परीक्षा ली। उत्तर की तलाश में वे अंधेरे और निराशा का सामना करेंगे। एक परिवार के रूप में उनका बंधन अथाह भयावहता के सामने आशा की एकमात्र किरण है। इस बीच एम्पारो को घर पर तेज पेट दर्द का अनुभव हो रहा था, साथ ही उसके पेट पर अजीबोगरीब निशान भी थे, जिसे उसने महज एलर्जी कहकर खारिज कर दिया। जैसे ही वह घर का काम निपटाने लगी, आधे खुले दरवाजे के माध्यम से रसोई में एक अजीब प्राणी को देखकर वह चौंक गई। करीब से निरीक्षण करने पर उसे एहसास हुआ कि यह उसके दादा थे, हालांकि अब वह उससे उसके छोटे भाई राफेल की आवाज में बात कर रहे थे। इसके साथ ही फोन एक बार फिर बज उठा और दूसरी ओर से राफेल की आवाज से एम्पारो का स्वागत हुआ। पहले की तरह उसने पास के एक फ्लैट से उसकी आवाज सुनी।
जिससे वह जांच करने के लिए प्रेरित हुई। जल्दी जल्दी फ्लैट की ओर भागते हुए वह अंततः अपने भाई के साथ फिर से मिली, जिससे पूरे परिवार में सदमे की लहर दौड़ गई। परेशान करने वाली घटनाओं के कारण एम्पारो और उसकी मां घर में किसी भयावह उपस्थिति के डर से घर छोड़ने पर अड़ गईं। हालांकि बैंक ऋण के बोझ से दबे उनके पिता ने वहीं रहने पर जोर दिया। जैसे ही रात हुई, एम्पारो ने खुद को अपने कमरे में फंसा हुआ पाया क्योंकि सभी दरवाजे बंद हो गए और रोशनी बुझ गई। उसकी चीखों ने उसके माता पिता को सचेत कर दिया, जिन्होंने एक भयानक प्रेत को एम्पारो की ओर आते देखा। एक हताश कार्य में उसके पिता ने हस्तक्षेप किया, जिससे उनके घर के भीतर प्रेतवाधित उपस्थिति में उनका विश्वास मजबूत हो गया। दुष्ट शक्ति से बचने के लिए दृढ़ संकल्पित एम्पारो के परिवार ने एक होटल में शरण ली और मुक्ति के लिए उत्कट प्रार्थना में रात बिताई। अगला दिन और अधिक संकट लेकर आया क्योंकि उन्हें अपने बैंक ऋण को चुकाने की शीघ्रता के बारे में पता चला। दोस्तों से धन जुटाने के उनके पिता के प्रयासों के बावजूद बेरोजगारी और वित्तीय तनाव उन पर मंडरा रहा था। सहायता के अंतिम प्रयास में एम्पारो की मां ने उस लकवाग्रस्त महिला से सलाह मांगी जिसने पहले उसे एक रहस्यमय कार्ड दिया था। उसे आश्चर्य हुआ जब महिला और उसकी मां को पहले से ही उनके घर में चल रही उथल पुथल के बारे में पता था और उन्होंने अपना समर्थन और अंतर्दृष्टि प्रदान की। इस बीच एम्पारो ने जवाब की उम्मीद में या दुष्ट उपस्थिति को दूर करने में सहायता की उम्मीद में अपने प्रेतवाधित घर के रहने वालों का सामना करने का साहस किया। महिला ने अपने परिवार के प्रेतवाधित घर में रहने की दुखद गाथा सुनाई, जहां उसके ट्रांसजेंडर बेटे को कारावास का सामना करना पड़ा और उसकी मृत्यु हो गई, और वह अपने पीछे एक बेचैन आत्मा छोड़ गया। अधूरी मातृ इच्छाओं से प्रेरित होकर आत्मा ने एम्पारो के भाई को निशाना बनाया, जबकि उसकी गर्भावस्था के कारण उसे बख्श दिया। आत्मा के इरादों का पता चलने पर एम्पारो ने साहसपूर्वक इसका सामना किया और किसी भी कीमत पर अपने अजन्मे बच्चे की रक्षा करने की कसम खाई। उसके दृढ़ संकल्प के बावजूद आत्मा कायम रही, जिसके कारण एम्पारो के पिता को इसे दूर करने के प्रयास में अंतिम बलिदान देना पड़ा। हालांकि उनकी मृत्यु जीवन बीमा भुगतान के रूप में राहत की एक झलक लेकर आए, जिससे परिवार को अपना कर्ज चुकाने और शापित निवास से भागने का साधन मिल गया, लेकिन आत्मा कायम रही। उनके भागने के बावजूद उनके प्रेतवाधित अतीत का भूत बना रहा, जो उनके द्वारा सहन की गई भयावहता की एक मार्मिक याद है। जैसे ही वे चले गए, पीड़ित आत्मा घर की सीमा के भीतर फंसी रही। उसकी उपस्थिति परिवार की कठिन परीक्षा की स्थायी याद दिलाती थी। द्वेषपूर्ण निवास से उनकी मुक्ति के बावजूद उनके दर्दनाक अनुभवों के भावनात्मक घाव और यादें बनी रहीं, जो अलौकिक की स्थायी शक्ति और मानव आत्मा की लचीलापन का एक प्रमाण है। उनकी यात्रा महज एक शारीरिक पलायन नहीं थी, बल्कि विपरीत परिस्थितियों में उनकी ताकत और एकता का एक प्रमाण थी। परिवार का बंधन और मजबूत हो गया क्योंकि उन्होंने एक साथ मिलकर अंधेरे का सामना किया और अपने पीछे आने वाली छाया के बावजूद विजयी हुए।
हालांकि भयावह अध्याय समाप्त हो गया था, लेकिन इसका प्रभाव उनके जीवन पर पड़ा, उनके भविष्य के प्रयासों को आकार दिया और अस्तित्व की नाजुकता के प्रति उनकी सराहना को गहरा किया। फिर भी, हर गुजरते दिन के साथ उन्हें इस ज्ञान से सांत्वना मिली कि उन्होंने अपने राक्षसों पर विजय पा ली है और दूसरी तरफ मजबूत बनकर।